कि राम राम जी आज आप लोग का स्वागत है लाला जी का धाबा.com में आज मैं आप लोग का साथ सेर करने जा रहा हूं मलके का दाल या छिलके वाली मसूर की दाल काली यह दाल बहुत ही बेहतरिन होता है और कम मसालों से बनता है अगर इसकी समागिरी कुछ भी चाहिए है अब हमारे वेबसाइट पर विजिट करके सारी सामयगिरी और वीडियो देख सकते हैं यह देखे हमने दाल एक की दोजिया है इसको बढ़िया सम दो देंगे दोने कबाद कूकर में दो तिन सीटी लगा के और इसको उबाद देंगे एक मेरा और भी चैनल है मेरे हाथ का सबुल् Tableau की में अपने बनाता हूँ बहुत सब्सक्राइब की चैनल टर्ला बनाटे है इसमें पतेदा लिया है उसमें पतेदा लिया है थोड़ा कम जाधा तेल कर सकते हैं और यू पर देखिए एक छोटा साधरक पतला पतला काटके डाल दिया है और यहीं पे दस लाज मिर्ची फढ़कर डाल लिया है और इक पर प्याज मैंने रङभी काटक्निया जब यह जीरा कि और हरी मिरचदरक तड़क जाएगा तो हम डालेगा प्याज टैलेंगे उसके पाद सबये डालेंगे कि मैं परसो लाइब आया था उसमें आपको बताया था कि जो जोग भी ऑनलाइन कि यूटूब सीखना चाहते हैं वह कमेंट बॉक्स में यस दिखें ताकि उसका काम तेजी से बढ़ाया जाए कि देखिए हमने एक पाव इसमें जो प्याज काट रखा था बारी कि इसको अब मीडियम भी काट सकते हैं छोटा-छोटा काटेंगे जलजी फ्राई हो जाता है बड़ा-बड़ा काटेंगे तो टाइम लगता है और यह जब हमारा प्याज भून गया है तो उसी में एक पाव लगता बड़ा सकते हैं इसके मातरा को अगर ठीमाटर डालते हैं और तो बढ़िया बनेगा क्योंकि सब्सक्री नमक डाल दिया ताकि टमाटर जल्दी गल जाता है नमक कर नमक हमने डाल दिया दो काम हमारे एक अठाई हो जाता है यह देखे टमाट्रों कर से दवा दबा के इस तरह से बनाया दाल और हमें जरूर दिख के बताएं क्योंकि मैंने दसुत तरह का दाल बनाया गिया दाल पालक दाल तरका वह आपने बहुत सब रहा है और मैं रोच नया कोसिस करता हूं कि नई दाल बना के आपको टेस्ट कर रहा हूं चाहे तो आप इसमें जाल मिर्ची एक चमार डाल सकते हैं क्योंकि मैं देखिए हमने दाल उबाद के कुछ से बाहर निकाल या दवा का दिखा रहा हूं यह दो तिन सीटी के पाद बिल्कुल अउलियों से दबाने के बाद बि देकिन हम कोसिस करते हैं कि ज्यादा से ज्यादा कम तेल मसालों में सबजी दाल कुछ भी बनाया जाए तो अब देखिए दाल तो बिजगुल गाड़ी है तो इसमें मिलाते हैं अपना स्टाइल माड इसमें माड मिला है अगर आपके माड नहीं है तो आप गरम पानी करके दोनों आप मोटा पतला कितना करना उससाब से करिए या दाल रखने पर दाल मखनी की तरव आप और बहुत ही बहत्रीन लगता है ये मल के चिजगे वाली डाल मसूर की चिजगे वाली डाल तो इस तरह से आप दाल बनाएं और हमें रहे दाल, के त्यार हो गया है थम्होंद कि अस सथा चाफ़ ने जाखने में हैं कि सांत में कहते हैं दाल तो आपना तरीका मोटा बसट्रा कि एक भेए क्योंकि हमारा दाल चल सुबह 9-10 वजे बन जाता हुजी समय से कोई ना कोई कस्टमर आता रहता है खाता रहता है खिद आते रहता है हम लोग भी रास्ता करते हैं इसी में से तरह से बनाया तो हम मिलते हैं नई रेसिपी के साथ जबते के लिए राम राम जी